दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। सबसे पहले दोस्तों आप सभी को हैप्पी दिवाली, हार्दिक शुभकामनाएं आप सभी को, साथ ही आपके परिवार को। जैसा कि बेरोजगार अभ्यर्थी कहीं ना कहीं दिवाली के मौके या फिर तमाम ऐसे त्योहारों के ऊपर अपने आप को परेशान महसूस पाते हैं, लेकिन उम्मीद है कि आने वाला समय आप सभी का अच्छा होगा। इसी उम्मीद के साथ में चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं किसी भर्ती संबंधित कोई भी जानकारी होती है आप सभी को online Adda for study channel के माध्यम से दी जाती है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश के अंदर निकली एक और नई भर्ती के विज्ञापन के बारे में, जिसके आवेदन 8 तारीख से शुरू कर दिए जाएंगे। परीक्षा लगभग फरवरी में आपको देखने के लिए मिलेगी। इसके अलावा अगर बात की जाए AIDED JUNIOR के बारे में, साथ ही अगर बात की जाए टीजीटी को लेकर, पीजीटी को लेकर। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि जानकारी आप सभी को online Adda for study channel के माध्यम से रियल ऑथेंटिक सबसे पहले मिलती है। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश के अंदर निकली भर्ती के विज्ञापन के बारे में। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि कई ऐसी भर्तियां जिनके विज्ञापन उत्तर प्रदेश में निकाले जा रहे हैं। अगर आप इनकी योग्यता रखते हैं तो बड़ी आसानी से आप लोग इसके अंदर आवेदन कर सकते हैं, साथ ही इसके अंदर अपनी लिए एक सीट भी ले सकते हैं। लेकिन इसकी पूरी जानकारी की हम बात करेंगे ऑफिशियल नोटिफिकेशन के साथ में। और यहाँ पे आप सभी के सामने इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखने के लिए मिल जाता है कि कब से कब तक आप सभी को जो आवेदन है वो करने हैं। पहले नंबर पे लिखा हुआ है कि ONLINE आवेदन पत्र पूर्ण करने की जो तारीखें होंगी वो 8 नवंबर 2022 से लेकर 28 नवंबर 2022 देखने के लिए मिलेंगी। इसके अलावा net banking, credit card, debit card इत्यादि के द्वारा अगर आप आवेदन शुल्क जमा करना चाहते हैं तो उसके जो आपको समय दिया जाएगा वो 8 से लेकर 28 तक ही देखने के लिए मिलेगा। इसके अलावा ऑफलाइन माध्यम से अगर आप अपनी फ़ीस को जमा करना चाहते हैं तो वो 8 से लेकर 30/11/2022 तक देखने के लिए मिलेगा। इसके अलावा अगर बात की जाए परीक्षा की तारीखों के बारे में, लिखा हुआ है कि जनवरी 2023 तक आपकी परीक्षा देखने के लिए मिलेगी सेकंड वीक के अंदर, लेकिन ऐसा पॉसिबल दिख नहीं रहा है कि परीक्षा सेकंड वीक में हो पाएगी। ये परीक्षा फरवरी के आसपास ही आपको देखने के लिए मिलेगी। इसके अलावा अगर बात की जाए एज लिमिट के बारे में तो वो आपको यहाँ से देखने के लिए मिल जाएगा। 1/7/2022 को न्यूनतम आपकी जो आयु है वो 21 से लेकर 40 वर्ष के बीच में होनी चाहिए। अगर आप किसी विशेष आरक्षण श्रेणी से आते हैं तो उसके अंदर आपको छूट भी देखने के लिए मिलेगी, जैसे कि ओबीसी, एससी, एसटी, इसके अलावा जो भी संबंधित होते हैं उन सभी को। अब बात कर ली जाए कुछ और मुद्दों के बारे में, लेकिन उससे पहले आप सभी के मन में सवाल होगा कि भर्ती का विज्ञापन कहाँ से देखने के लिए मिलता है और कितने पदों पर आता है, इसकी भी जानकारी दी जाए तो आप सभी को देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे आप सभी के सामने पूरा का पूरा ब्यौरा देखने के लिए मिल जाता है। और इस भर्ती का जो विज्ञापन जारी किया गया है उत्तर प्रदेश अगर बात की जाए पावर कॉरपोरेशन लिमिटेड की ओर से, जिसके बारे में विज्ञापन संख्या लिखी हुई है उत्तर प्रदेश पावर कॉरपोरेशन लिमिटेड के इसके समस्त अगर बात की डिस्कॉम केस को, इसके अलावा और भी बहुत सारी जानकारी लिखी है। जो काम की जानकारी वो ये है कि सहायक लेखाकार की मतलब अकाउंट असिस्टेंट की आप सभी को जो वेकेंसी वो देखने के लिए मिलती है, असिस्टेंट अकाउंटेंट की यहाँ पे बात की जा रही है।
पदों की संख्या की अगर बात की जाए तो अनरिजर्व के 79 पद हैं, ईडब्ल्यूएस के 18 पद हैं, ओबीसी की अगर बात की जाए तो 47 है, अनुसूचित जनजाति की अगर बात की जाए तो सैंतीस है, अनुसूचित माफ़ कीजिए अनुसूचित जाति के पद थे, अनुसूचित जनजाति के जो पद होंगे वो यहाँ पे आपको पाँच देखने के लिए मिलते हैं। कुल इतने पदों पे आपकी जो भर्ती है वो देखने के लिए मिलेगी। इसके अंदर आवेदन करने के लिए बहुत सारी जानकारियाँ और नीचे दी गई हैं जिनको आप यहाँ से भी देख सकते हैं। इसके अलावा अगर बात की जाए वेतनमान के बारे में तो उनतीस हज़ार आठ सौ से लेकर चौरानवे हज़ार तीन सौ तक आपको देखने के लिए मिलता है। इसके लिए अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो लिखा हुआ है कि किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या फिर अगर बात की जाए राज्य सरकार के एक्ट के द्वारा स्थापित वाणिज्य में अगर आपने स्नातक कर रखा है तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। 21 से लेकर 40 वर्ष की आपको छूट देखने के लिए मिलेगी। चयन प्रक्रिया आपकी कैसे करवाई जाएगी, कंप्यूटर आधारित आपकी परीक्षा देखने के लिए मिलेगी, जहां पे आपके डेढ़ सौ क्वेश्चन देखने के लिए मिलेंगे। दूसरे भाग में पहले भाग के अंदर 50 क्वेश्चन रहने वाले हैं और इसके बारे में पूरी की पूरी जानकारी दी गई है। यहाँ पे आप सभी के सामने सिलेबस भी देखने के लिए मिल जाता है। अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो पूरी जानकारी ले सकते हैं। यहाँ पर फीस का ब्यौरा भी आपको देखने के लिए मिलेगा कि कितनी कितनी आप सभी से जो फीस है वो ली जाएगी। अब ये बात हो जाती है भर्ती के बारे में, लेकिन अगर बात की जाए अपनी अगली अपडेट को लेकर, उससे पहले अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें। चलिए बात कर लेते हैं टीजीटी और पीजीटी के बारे में। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं TGT PGT भर्ती के जो विज्ञापन निकाले जाते हैं उसके अंदर आपको एक खास चीज़ देखने के लिए मिलती है कि इसमें आवेदन करने वाले जो अभ्यर्थी होते हैं ज़्यादातर उम्र दराज देखने के लिए मिलते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि यहाँ पे कम उम्र वाले अभ्यर्थी आवेदन नहीं करते हैं, लेकिन ऐसा देखने के लिए मिलता है। और आपको अगर सक्सेस परसेंटेज की बात की जाए, मान लीजिए कि 100 अभ्यर्थियों का चयन होता है तो ज़्यादातर जो एजड होते हैं उनका मौका ज़्यादा, उनका मौका ज़्यादा मिलता है या फिर वो ज़्यादा सफल हो पाते हैं टीजीटी और पीजीटी भर्तियों के अंदर। उसकी वजह यह भी है कि TGT PGT का पैटर्न टफ होता है, लंबे समय तक अभ्यर्थी ज़्यादा समय तक इसके लिए समय देते हैं। और इसमें खास बात यह होती है कि TGT PGT भर्ती के अंदर कोई अधिकतम योग्यता नहीं, मतलब अधिकतम एज लिमिट नहीं होती है। जब अधिकतम एज लिमिट नहीं होती है तो यहाँ पे अभ्यर्थी काफ़ी लंबे समय तक प्रोबेशन करते रहते हैं और TGT PGT के अंदर अपने लिए नौकरी निकाल लेते हैं। लेकिन अब छात्रों को यहाँ से एक बड़ा झटका लग सकता है, क्योंकि एक बड़ा बदलाव कर दिया गया है एज लिमिट के बारे में, और ये बदलाव आप सभी को देखने के लिए मिलता है आयु सीमा को लेकर। और यहाँ पे इसके बारे में ऑफिशियल गैजेट भी जारी कर दिया गया है, मतलब कि नोटिस भी जारी हो चुका है। अब जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा कि TGT PGT भर्तियों के अंदर जो उम्रदराज अभ्यर्थी होते हैं वो ज़्यादा चयनित हो पाते हैं। उसकी वजह ये भी होती है कि उसका पैटर्न टफ होता है, लंबे समय तक अभ्यर्थी प्रिपरेशन करते रहते हैं। उत्तर प्रदेश में जो TGT PGT की भर्ती निकलती है उसके अंदर कोई भी अधिकतम एज आपको देखने के लिए नहीं मिलती है अभी तक, लेकिन क्या भविष्य के अंदर उसमें भी लग सकती है और लगी तो कितना बड़ा नुकसान आपको देखने के लिए मिलेगा।
इसका अंदाज़ा आप सभी को यहाँ से देखने के लिए मिल जाता है। अगर बात की जाए दिल्ली गजट को लेकर आप सभी के सामने देखने के लिए मिलता है, लिखा हुआ है कि सीधी भर्ती वाले उम्मीदवारों के लिए आयु सीमा के बारे में 30 वर्ष से अधिक देखने के लिए नहीं मिलेगी। केंद्र सरकार के द्वारा जारी अनुदेशों या फिर आदेशों के अनुसार सरकारी कर्मचारियों के लिए पाँच वर्ष का आप सभी के सामने शिथिलनीय देखने के लिए मिलेगा। निर्धारित आयु सीमा हेतु निर्णायक तिथि डी डबल एस बी के द्वारा यथा विज्ञापित होगी। इन शॉर्ट अगर मैं आप सभी को बताना चाहूँ तो यहाँ पे आप सभी के सामने जो पीजीटी की भर्ती निकाली जाती थी उसके अंदर आप सभी को 36 उम्र देखने के लिए मिलती थी। अधिकतम 36 साल के अभ्यर्थी इसके लिए आवेदन कर पाते थे, लेकिन अब उसमें संशोधन करके 30 साल कर दिया गया है। मतलब ये है कि अब डी डबल एस बी से आने वाली पीजीटी भर्ती के लिए यहाँ पे जो एज लिमिट है वो 30 कर दी गई है और 30 से ज़्यादा जो अभ्यर्थी होंगे वो आवेदन नहीं कर सकेंगे। इसके साथ ही नीचे आप सभी के सामने शैक्षिक योग्यताएं भी लिखी हुई हैं, जिनके अंदर कोई बदलाव नहीं किया गया है। जो शैक्षिक योग्यताएं पहले हुआ करती थी वही आपको देखने के लिए मिलती हैं। साथ में आपसे बीएड भी मांगा जाता था, वो भी लिखा हुआ है। लेकिन जो सबसे बड़ा बदलाव देखने के लिए मिला है वो डी डबल एस बी के माध्यम से ये है कि यहाँ पे एज लिमिट को घटाकर अब 30 कर दिया गया है और 30 साल के लोग ही वहाँ पे आवेदन कर सकेंगे। क्या ये सही बदलाव है या गलत, आप लोग कमेंट करके बताएं, क्योंकि बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी होंगे जो कि चयनित होना चाहते होंगे, लेकिन उम्र सीमा घट जाने की वजह से उनके पास अब मौका नहीं है इन भर्तियों में बैठने का, जो कि कहीं ना कहीं छात्रों के लिए और भी ज़्यादा नुकसानदायक है। भर्तियाँ इतनी आती नहीं है, एज लिमिट घटा देने से और भी छात्रों को नुकसान होने वाला है। उत्तर प्रदेश के अंदर अभी तक कोई भी लिमिट आपको देखने के लिए नहीं मिलती है TGT PGT में, इसीलिए यहाँ पे बहुत सारे अभ्यर्थी काफ़ी उम्र में जाकर चयनित भी होते हैं। बात कर लेते हैं AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती के बारे में। AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती को लेकर कट ऑफ के बारे में, इसके अलावा मेरिट लिस्ट को लेकर जैसा कि आपको बताया गया है कि नवंबर के लास्ट तक ये भर्ती पूरी कर दी जाएगी। शासन आदेश को लेकर काम लगातार शासन स्तर पर जारी है, लेकिन दिवाली के हॉलीडेज़ के चलते थोड़ी सी प्रक्रिया रुक गई है। दो से तीन दिनों के बाद में एक बार फिर से AIDED JUNIOR की भर्ती पटरी पटरी पर उतरेगी और उसके बाद में नवंबर के पहले सप्ताह के अंदर मेरिट लिस्ट को लेकर यहाँ से शासन आदेश जारी कर दिया जाएगा। लेकिन इसी बीच AIDED JUNIOR के अभ्यर्थियों के माध्यम से एक नई मुहिम शुरू की गई है, जिसके बारे में जानकारी मैंने आपको पहले भी दी थी। अगर इस मुहिम को फॉलो किया जाता है तो AIDED JUNIOR के अंदर कट ऑफ लाजमी आपको कम देखने के लिए मिलेगी। और ये मुहिम आप सभी के सामने देखने के लिए मिलती है कि जूनियर एडेड की शिक्षक भर्ती के अभ्यर्थी अगर आपका कहीं भी चयन हो गया है, जैसे कि TGT PGT या फिर डी डबल एस बी की TGT PGT या फिर UPSI, gic LT, इसके अलावा जीआईसी प्रवक्ता या फिर UP डबल एस सी या फिर किसी और भर्ती के अंदर, तो हो सके तो AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती के अंदर एक सीट को ख़राब ना करें।
क्योंकि यहाँ पे पदों की संख्या बहुत ज़्यादा कम है। लगभग आप सभी के सामने 1800 पद देखने के लिए मिलते हैं और इसमें अगर ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यर्थी यहाँ पर भाग लेंगे तो उतना ही नुकसान कम गुणांक वाले छात्रों को देखने के लिए मिलेगा। हालांकि आप जानते हैं कि यहाँ पे हर एक अभ्यर्थी टॉपर है, ज़्यादा आप सभी के सामने आपको बेनिफिट नहीं मिल सकेगा, लेकिन ऐसे अभ्यर्थी जिनका पहले से कहीं हो सका हो चुका होगा और अगर वो इस भर्ती में भाग नहीं लेते हैं तो निश्चित तौर पे AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती के अंदर कट ऑफ में आपको गिरावट देखने के लिए मिलेगी। क्योंकि जब से भर्ती निकली है कई ऐसी भर्तियां हैं जिनको यहाँ से नियुक्तियां मिल गई हैं, जिनका किसी न किसी में हो गया है, चाहे वो एल टी जी आई सी हो, एल टी जी आई सी प्रवक्ता हो, या फिर इसके अलावा TGT PGT भर्ती हो, या फिर और भी कई ऐसी भर्तियाँ। तो ऐसे अभ्यर्थी खासकर ध्यान रखें जिनका चयन पहले से हुआ है, अगर वो AIDED JUNIOR में भाग नहीं लेते हैं तो किसी बेरोजगार को नौकरी मिलेगी, साथ ही कट ऑफ के अंदर गिरावट भी होगी। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब।